Hello friends, welcome to Kitchen Flavours. Easy और डिलीशियस रेसिपीज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी लेटेस्ट रेसिपीज़ के लिए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। आज हम आपको एक दवाई, देसी नुस्खा बनाना सिखाएंगे। कैसे आप घर पे देसी नुस्खा बना के अपने जुकाम और नज़ले को ठीक कर सकते हैं। इसे बेसन का पानी कहा जाता है। और जब पुराने टाइम में जब दवाइयाँ नहीं होती थी, गाँव में इसी नुस्खे को बना के जुकाम और नज़ले को ठीक किया जाता था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरे साथ हमारी दादी जी हैं जो हमें बताएंगी कि ये नुस्खा कैसे बनाया जाता है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि जब जुकाम हो जाता है तो उसमें मेडिसिन ना लेके आप देसी नुस्खा क्या यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे साथ हमारी दादी जी हैं, वो हमें बताएंगी। बताइए दादी जी, हमें क्या क्या सामान चाहिए होता है?
आधा चम्मच बेसन,
ये चमचा है, इसके हिसाब से हम
आधा चमचा बेसन, एक चमचा घी और बादाम पाउडर,
बेसन लिया है, घी लेंगे, बादाम को पीस लिया है मिक्सी में, अच्छा, काले मिर्च थोड़ी सी इस्तेमाल करेंगे और पानी, अच्छा, एक चुटकी अजवाइन इस्तेमाल करेंगे और हम चीनी का भी इस्तेमाल करने वाले हैं।
काली मिर्च, हाँ, ये पानी है।
एक छोटा कटोरी चीनी लिया है। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कीजिए, या जो पेशेंट है उसको शुगर तो नहीं है, अगर शुगर है तो शुगर फ्री ऐड कीजिए, या फिर कम ज़्यादा चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैं छोटा कटोरी चीनी ले रही हूँ। अच्छा, इसके क्या फ़ायदे होते हैं?
इससे जो हमें गले में खराश रहती है, धसका हो जाता है, तो उसमें क्या हमें काफ़ी आराम मिलता है उससे।
अच्छा ठीक है, तो शुरू करते हैं, देखते हैं आप कैसे बनाएंगे। बेसन का पानी बनाना शुरू करते हैं। ये काफ़ी फ़ायदेमंद दवाई है और देसी नुस्खा है। अच्छा बताइए माता जी, अब इस क्या स्टार्ट करना है हमें? सबसे पहले हम एक चमचा इसमें घी डालने वाले हैं।
पहले घी डालना है कम, हाँ,
इसके बाद
अजवाइन,
गैस को थोड़ा मंदा ही रखेंगे और इसमें हम एक चुटकी अजवाइन डालेंगे।
अब बेसन डाल दें,
इसके बाद अब हम इसमें तुरंत बेसन डाल देंगे क्योंकि अजवाइन काली होने लगेगी, और इसे भूनेंगे। मंदा ही रखिए गैस को, नहीं तो ये जलने लगेगा। थोड़ा सा घी और ऐड कर रहे हैं। हम बेसन को घी में भून रहे हैं। कब तक इसको भूनना है?
लाल होने तक, बादामी कलर होने तक।
बेसन को बादामी रंग होने तक इसको भूनना है।
पहले तो जब गांव में दवाई नहीं होती होगी तो आप लोग यही बना के खाते होंगे।
हाँ, यही
इसको पिया जाता है क्योंकि काफ़ी पतला हो जाएगा और ये जुकाम में, नज़ले में बहुत आराम करता है। हमारे घर में अभी भी यही बनाया जाता है। आप रात को उसको पीकर सो जाइए, सुबह देखिए कितना आराम मिलेगा। अभी और बताइए रंग,
घुमा सब।
इसे और घुमाएंगे। आंच को डिम ही रखना है और इसे अभी और भुनेंगे।
हाँ, अब ये पाउडर डाल दें।
इसके अंदर अब हम बादाम का पाउडर, ये जो बादाम हमने पीसे हैं ये इसमें डाल दीजिए। कम से कम ये 2 चम्मच बादाम है पिसा हुआ।
जरा सी काली मिर्च
और अब इसमें 1 चुटकी काली मिर्च डालेंगे।
घी कम पड़ेगा, बेसन ज़्यादा पड़ेगा।
अच्छा, 1 कटोरी चीनी ऐड करेंगे।
पानी डाल दें,
इसके बाद इसमें धीरे धीरे पानी थोड़ा थोड़ा डालेंगे, सारा एक साथ डालकर, और इसे घुमाते रहेंगे।
डाल दे सारा एकदम।
1 मग पानी हमने इसमें डाला है और इसे चलाते रहना है कि इसमें गांठें ना पड़े। इस तरीके से इसे चलाते रहिए। कितनी देर इसको हमें ऐसे चलाना है?
ये उबाल आने पर
अच्छा, एक उबाल आने तक हम इसे गैस पे रखेंगे। अब इसे हम ढक कर रखें या खुला ही उबलने दें?
खुला ही बोलना है,
इसे खुला ही उबाल आने देंगे। ये देखिए अच्छे से उबाल आ रहा है। इसे थोड़ा सा गैस को मैंने फ्लेम तेज़ कर दिया था, खूब अच्छे से उबाल आ रहा है। अब हम गैस बंद कर सकते हैं और थोड़ा सा इसे गुनगुना ही आप दीजिए। गरम-गरम पीने में ये और ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो अभी तो ज़्यादा गर्म है, थोड़ा सा नॉर्मल होकर हम इसे पेशेंट को दे सकते हैं।
चाय की तरह।
और इसे चाय की तरह घूट घूट करके पीना चाहिए, तो इसके फ़ायदे और ज़्यादा होंगे। आप कोशिश करिए कि रात को सोने से पहले इसे पीजिए आराम आराम से, और फिर देखिए सुबह कैसे जुकाम ठीक होता है। अब ये थोड़ा नॉर्मल हो चुका है। इसे एक बड़े बाउल में सूप की तरह सर्व कीजिए और धीरे धीरे घूट घूट करके गरम गरम बेसन का पानी पीजिए और जुकाम नज़ले में तुरंत फ़ायदा देखिए। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, ये दवाई है और इसे आप अपने बच्चों को, घर में बड़े बूढ़ों को, किसी को भी जिसको जुकाम नज़ला है उसको दीजिए और तुरंत फ़ायदा देखिए। अगर आपको हमारा ये नुस्खा पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.